Welcome to VIVAN STUDY. Hello guys, कैसे हैं दोस्तों? सफल सभी होना चाहते हैं, सभी चाहते हैं कि हमें सफलता प्राप्त हो, एक अच्छी जगह पे हो और एक अच्छा फ्यूचर हो और लोग हमारी इज्जत करें, सम्मान करें। लेकिन सफल कौन होता है? सफल वही होता है जिसका एक सेट टारगेट होता है और उस डायरेक्शन पर वो मेहनत करते हैं और उसके पीछे कोई कारण हो। तो गाइस, आपको भी एक कारण बना के रखना है, आपको भी एक कारण सेट करना है अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। अगर आप अपने कारण को सेट कर लेते हैं तो लक्ष्य प्राप्ति के लिए आप जी जान लगा देते हैं, मेहनत करते हैं और उसके लिए जुनून पैदा करते हैं। तो आप उस लक्ष्य को पाने के लिए आप भी एक सेट क्राइटेरिया बनाइए और उस लक्ष्य को पाने के लिए जुनून के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ मेहनत से लग जाइए। बस एक ही बार मेहनत करनी है और जब आप सफल हो जाएंगे उसके बाद आजीवन आपको फिर मौज मस्ती ही करनी है। तो लगातार मेहनत करें और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ते रहें, निरंतर प्रयास करते रहें। ठीक है गाइस, तो चलिए बढ़ते हैं आज के Current Affairs पर। तो दोस्तों आज है 29 जून 2020 और 29 जून 2020 से संबंधित जितने भी Current Affairs बनते हैं उन पर हम आज डिस्कशन करेंगे, चाहे वो नेशनल हो चाहे इंटरनेशनल हो, सारे समसामयिकी पर हम आज बातचीत करेंगे, डिस्कशन करेंगे और इनसे रिलेटेड जो फैक्ट और क्वेश्चंस होंगे उन पर भी हम इस तरह चर्चा करेंगे। तो आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करें ताकि जैसे हमारे पास से किसी भी प्रकार की चाहे Current Affairs हो चाहे कॉम्पिटिटिव वीडियो हो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन, उसकी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचे। और अगर आप आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करें ताकि आज की Current Affairs मिस ना हो। और आज की Current Affairs की पीडीएफ फाइल आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर लिंक प्रोवाइड की गई है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से देखिएगा, विथ कॉन्फिडेंस और जुनून के साथ देखिएगा। अगर चीज़ें समझ में नहीं आती हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके सजेस्ट करें, एडवाइस करें। तो वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एवं वीडियो को लाइक भी करें। तो चलिए बढ़ते हैं आज की Current Affairs पर। तो दोस्तों आज की Current Affairs का सबसे पहला क्वेश्चन, किस भारतीय अर्थशास्त्री और नोबेल पुरस्कार विजेता ने साल 2020 के जर्मन बुक ट्रेड का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अमर्त्य सेन। ठीक है, याद रखेंगे अमर्त्य सेन ने क्या किया है कि जो नोबेल पुरस्कार जो है विजेता पहले से ही हैं और 2020 के जर्मन बुक ट्रेड का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार इन्होंने अभी हाल ही में जीता है। ठीक है, दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है, किस भारतीय भारतीय अर्थशास्त्री और नोबेल पुरस्कार विजेता ने साल 2020 के जर्मन बुक ट्रेड का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार जीता है? तो ये है Amartya Sen, option A correct हो जाएगा। तो ये एक भारतीय अर्थशास्त्री यानी इंडियन इकोनॉमिस्ट हैं, जिन्होंने हाल ही में नोबेल पुरस्कार 2020 जो है शांति पुरस्कार, ये प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार जीता है, नोबेल पुरस्कार, ठीक है। तो याद रखेंगे। और ये क्या है, ये अमेरिका में जो है वर्तमान में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में क्या है, एक प्रोफेसर हैं, ठीक है। और इनको उन्नीस सौ अट्ठानवे में नोबेल पुरस्कार, नोबेल शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो अभी इन्होंने हाल में क्या है, जर्मन बुक ट्रेड ने इनको भारतीय अर्थशास्त्री और दार्शनिक अमर्त्य सेन को 2020 के शांति पुरस्कार के लिए चुना है, ठीक है। और यहाँ पे किसने चुना है गाइस, यहाँ पे चुना है जर्मन बुक ट्रेड, ठीक है। जर्मन बुक ट्रेड क्या है, तो दोस्तों जर्मनी के प्रकाशकों और पुस्तक विक्रेताओं के संगठन को जर्मन बुक ट्रेड कहा जाता है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। और ये जो शांति पुरस्कार दिया जा रहा है अमर्त्य सेन को, दोस्तों ये हैं अमर्त्य सेन जो भारतीय अर्थशास्त्री हैं, ठीक है। और ये जो है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर भी हैं। तो इन्हीं को भी जो है जर्मन बुक ट्रेड ने क्या शांति पुरस्कार के लिए, ठीक है, नोबेल शांति पुरस्कार के लिए सम्मानित करने के लिए इनको चुना है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। और अगर हम बात करें कि इनको चुना क्यों गया है दोस्तों, तो इनको चुना इसलिए गया है क्योंकि इन्होंने क्या किया है कि विश्व भर में फैले सामाजिक अन्याय को उजागर करने की करने की उनके काम के लिए इनको सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और गाइज यहाँ पे ऑप्शन की बात करें, अगर ऑप्शन में देखें बी मनमोहन सिंह आता है, तो मनमोहन सिंह कौन थे, भारत के तेरहवें प्रधानमंत्री रह चुके हैं और ये भी एक अर्थशास्त्री हैं, ठीक है। भारत के कौन से प्रधानमंत्री हुए थे, तेरहवें, ठीक है। और अगर हम बात करें रघुराम राजन की, तो रघुराम राजन एक अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुख्य अर्थशास्त्री और अनुसंधान निदेशक भी थे और ये भारतीय रिजर्व बैंक जो आरबीआई है इसके तेईसवें गवर्नर भी थे, ठीक है। और बात करें ऑप्शन डी विजय शंकर व्यास की, तो भारत के अर्थ कृषि अर्थशास्त्री थे, ठीक है। और भारत सरकार ने उन्हें सन 2005 में पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया था, ठीक है। तो इतना याद रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस कि कौन सा देश स्विस नेशनल बैंक की एनुअल बैंकिंग स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, एनुअल बैंकिंग स्टैटिस्टिक्स में 2019 में पहले स्थान पर है। तो स्विस नेशनल बैंक की एनुअल बैंकिंग स्टैटिस्टिक्स 2019 में ब्रिटेन, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ब्रिटेन क्या है, पहले स्थान पर है, ठीक है। और किस बैंक में, स्विस बैंक। तो गाइज ये है स्विस नेशनल बैंक, ठीक है। और अगर इसकी बात करें तो इसका हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और इसके चेयरपर्सन कौन है, थॉमस जॉर्डन। और इसकी स्थापना कब हुई थी, 17 जुलाई 1906 में।
और गाइस स्विस बैंक की डिटेल्स आप यहाँ भी देख सकते हैं कि हेडक्वार्टर, चेयरपर्सन और फाउंडेड कब जो है इसकी डिटेल्स यहाँ पे देंगे। आप एक बार रिमेंबर करने के लिए, रिवीजन करने के लिए आप यहाँ से नोट डाउन कर सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं। और अगर हम बात करें ब्रिटेन की, यूनाइटेड किंगडम की, तो ब्रिटेन की कैपिटल क्या है? लंदन। और प्राइम मिनिस्टर कौन है? Boris Johnson. और करेंसी यहाँ क्या चलती है? पाउंड स्टर्लिंग। ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे पाउंड स्टर्लिंग। चल चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो इस क्वेश्चन नंबर थ्री, नासा के वाशिंगटन डीसी स्थित अपने मुख्यालय का नाम इसका इतिहास रचने वाले किन इंजीनियरों में से एक के नाम पर रखने का फैसला किया है, ऐलान किया है, फैसला किया है, घोषणा की है। तो वाशिंगटन डीसी ने अपने मुख्यालय का नाम इतिहास रचने वाले जो इंजीनियर थे इनकी, उनके नाम पर रखने का ऐलान किया है। उनमें कौन है वो? इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B, Mary W Jackson. ठीक है, तो गाइस ये है मैरी डब्ल्यू जैक्सन। ठीक है, ये मैरी डब्ल्यू जैक्सन है और इन्हीं के नाम पर पहले जो है इसका ना जो है हेडक्वार्टर कहाँ था नासा का, ये वाशिंगटन वाशिंगटन डीसी था, लेकिन अभी क्या है आ, इसी के नाम पर जो है रखने का घोषणा किया है। तो मैरी डब्ल्यू जैक्सन भी एक अमेरिकी वैज्ञानिक थी, ठीक है, नासा में वर्क करती थी और नासा इंजीनियर थी, और इन्हीं के नाम पर जो है जो है वाशिंगटन डीसी का जो मुख्यालय है उसका नाम रखा जाएगा। ठीक है, और ये घोषणा जो है अब जो वहाँ के जो प्रशासक हैं, एडमिनिस्ट्रेटर हैं, नासा के एडमिनिस्ट्रेटर वर्तमान में कौन है? ब्रिन ब्रिंडेनस्टाइन। ठीक है, ब्रिंडेनस्टाइन ने इसकी घोषणा की है। ठीक है, तो याद रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है guys, fair and fair and lovely के बाद कौन सी कंपनी ने अपने प्रोडक्ट से काले, गोरे और हल्के जैसे शब्दों को हटाने की घोषणा की है? तो गाइस वो है ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, लोरियल ग्रुप्स। ठीक है, लोरियल ग्रुप्स। और लोरियल ग्रुप्स की बात करें दोस्तों तो गाइस ये है लोरियल। ठीक है, और लोरियल की लोरियल की जो है स्थापना कब हुई थी? 30 जुलाई 1909 में। और इसके संस्थापक कौन है? इग्विन स्क्वेलर। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? क्लिंची, फ्रांस। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फाइव, जापानी कंपनी ओलंपस ने अपने कितने साल पुराना कैमरे का बिजनेस बेच दिया है? तो गाइस इनका जो ओलंपस कंपनी का जो बिजनेस था ये तकरीबन था 84 साल, 84 इयर्स का। ठीक है, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, चौरासी साल का था। ठीक है, तो अभी क्या है, जो है जापानी कंपनी ओलंपस ने अपने चौरासी साल पुराने कैमरे का बिजनेस बेच दिया है। और और गाइस ये है ओलंपस। ठीक है, ओलंपस कंपनी है जिसने अभी अपना हाल ही में जो है अपना बिजनेस बेच दिया है। और अगर ओलंपस की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 12 अक्टूबर 1919 में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? शिंजुकु, टोक्यो, जापान। और इसकी स्थाप स्थापत्य कौन करता कौन है, यानी संस्थापक कौन है? ताकेशी यामाशिता। और हेडक्वार्टर कहाँ है? शिंजुकु, टोक्यो, जापान, जापान। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, फीफा ने आर्थिक संकट झेल रहे सदस्यों के लिए कितने बिलियन डॉलर के रिलीफ फंड देने की घोषणा की है? जो लोग आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं और जो जुड़े हुए हैं किससे, फीफा से जो कनेक्टेड है, लिंक्ड है, ठीक है। तो इसके लिए जो है कितने बिलियन डॉलर की घोषणा की है किसने, फीफा ने, इनकी आर्थिक संकट झेल रहे लोगों के लिए। तो वो ये करेक्ट आंसर उसका हो जाएगा ऑप्शन ए 1.5 मिलियन डॉलर, ठीक है, 1.5 मिलियन डॉलर। और गाइस जो है फीफा, तो दोस्तों ये है फीफा यानी फुटबॉल फेडरेशन। और फीफा के प्रेसिडेंट कौन है वर्तमान में, गियानी इन्फेंटिनो। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड। और इसकी स्थापना कब की गई थी, कहाँ की गई थी, पेरिस फ्रांस में। और कब की गई थी, 21 मई दो उन्नीस सौ चार। और इसके सीनियर वाइस प्रेसिडेंट कौन है, सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा, ठीक है, याद रखेंगे सीनियर जो है वाइस प्रेसिडेंट सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस क्वेश्चन नंबर सेवन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने कोर्ट कोर्ट और मेट्रो और एयरपोर्ट की सुरक्षा के लिए, यानी कोर्ट, मेट्रो और एयरपोर्ट की सुरक्षा के लिए किस फोर्स की गठन करने को मंजूरी दे दी है? तो इसका गाइस करेक्ट आंसर हो जाएगा यूपी स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने अभी मंजूरी दी है कि मेट्रो, एयरपोर्ट और की सुरक्षा करने के लिए, ठीक है, यूपी स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स का गठन किया जाएगा, ठीक है। और पहले चरण में इस बल की पाँच बटालियन का गठन किया जाएगा, साथ ही यूपी एस एफ एस एफ की स्पेशल ट्रेनिंग कराई जाएगी। जो स्पेशल ट्रेनिंग होती है यूपी एस एस एफ की, उसके हिसाब से इनकी स्पेशल ट्रेनिंग कराई जाएगी। तो दोस्तों ऐसा कुछ प्रारूप होगा जो है यूपी स्पेशल सिक्योरिटी फोर्सेस का, जो जिसका गठन किया जा रहा है। और इनका काम होगा मेट्रो, रेलवे स्टेशन, इन सब की सुरक्षा करना है, ठीक है, ध्यान में रखेंगे। और यहाँ अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है, लखनऊ। गवर्नर कौन है, आनंदीबेन पटेल। और चीफ मिनिस्टर कौन है, योगी आदित्यनाथ, ठीक है, इसको याद रखेंगे। और दोस्तों अगर इंडियन मैप में देखें तो उत्तर प्रदेश हमारा यहाँ पे स्थित है, ठीक है, जो रेड पूरा ब्लॉक है ये पूरा उत्तर प्रदेश है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, बॉलीवुड के किस डायरेक्टर ने Mumbai academy of moving image यानी मामी को को फिल्म फेस्टिवल के बोर्ड के सदस्य से इस्तीफा दे दिया है? कहने का मतलब है ये जो है मामी यानी Mumbai academy of moving image इसके जो है सदस्य थे, लेकिन अभी उन्होंने क्या है इससे अपनी सदस्य सदस्यता हटा ली है, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। तो वो कौन है गाइस? तो ये है ऑप्शन सी, ये है करण जौहर। करण जौहर ने अभी क्या किया है कि बॉलीवुड के जो फिल्म डायरेक्टर करण जौहर हैं ये, और इन्होंने जो मामी है इससे जो क्या किया है अपने आप को हटा लिया, अपने आप को अलग कर लिया है, इस्तीफा दे दिया है।
तो गाइस ये है करण जौहर, ठीक है, इसी ने मामी मामी की सदस्यता सदस्यता से अपने आप को दूर कर दिया है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है गाइस, भारत की किस तेल कंपनी ने इलेक्ट्रिकल व्हीकल में चार्जिंग की समस्या खत्म करने के लिए बैटरी स्वैपिंग सुविधा लॉन्च की है? कौन सी सुविधा गाइस? बैटरी स्वैपिंग सुविधा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए IOCL, यानी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, ठीक है। इसने क्या किया है कि जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल होंगे उसमें चार्जिंग की समस्या को बिल्कुल ख़त्म करने का निर्णय लिया है और इसमें करेंगे क्या, इसमें बैटरी स्वैपिंग की सुविधा लॉन्च की जाएगी, चालू की जाएगी, ठीक है। और अगर हम बात करें IOCL की, तो IOCL के चेयरपर्सन कौन है? संजीव सिंह। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली, ठीक है। तो दोस्तों ये है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड और इसी ने क्या किया है कि जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल में चार्जिंग चार्जिंग सिस्टम को ख़त्म करने की घोषणा की है और इसमें क्या करेंगे, इसमें बैटरी स्वैपिंग सुविधा लॉन्च करेंगे, ठीक है। तो याद रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, किस संस्थान ने ध्रुव नाम की चिप बनाई है? ध्रुव ध्रुव नाम की चिप बनाई है। तो गाइस इसका करेक्ट हो जाए आंसर हो जाएगा IIT Bombay, option B correct हो जाएगा। तो दोस्तों ये है IIT बॉम्बे का जो परिसर है और IIT बॉम्बे ने ही एक ध्रुव नाम की एक चिप बनाई है जिससे देश के भीतर स्थानों और मार्गों को खोजने के लिए स्मार्टफोन और नेविगेशन उपकरणों में लगाया जाएगा, ठीक है। जिससे क्या होगा कि किसी की भी आ, किसी को चिन्हित करने के लिए या मैपिंग करने के लिए आसानी से जो है यूज किया जाएगा इसको। और यूज किस में किया जाएगा, ये स्मार्टफोन और जो नेविगेशन उपकरण होते हैं जैसे जीपीएस वगैरह हो गया, उसमें इसको इस्तेमाल किया जाएगा ताकि लोगों की रीच बने, लोगों तक आसानी ईजिली रीच बनी रहे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस क्वेश्चन नंबर इलेवन है, हाल ही में हाल ही में सरकार ने कोरोना के इलाज में इस्तेमाल करने के लिए कौन सी दवा को मंजूरी दे दी है? तो गाइस बताना है कि कौन सी ऐसी दवा है जिसके इस्तेमाल के लिए जो भारत सरकार ने अभी हाल ही में मंजूरी दी है। तो गाइस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए डेक्सामेथासोन, डेक्सामेथासोन, ठीक है। तो दोस्तों ये है डेक्सामेथासोन, ठीक है, जिसके इस्तेमाल के लिए भारत सरकार ने अभी हाल ही में मंजूरी दे दी है, ठीक है। और इस दवा का उपयोग इस्तेमाल सूजन को, जो बॉडी में सूजन होती है, सूजन को कम करने के लिए किया जाता है और, और जिन मरीजों को ऑक्सीजन सपोर्ट की ज़रूरत होती है, ठीक है, चाहे उसको स्वेलिंग हो किसी मरीज को जो कोरोना संक्रमित है या उसको ऑक्सीजन की आवश्यकता है, तो ऑक्सीजन और स्वेलिंग के सपोर्ट के लिए इसको यूज करने के लिए दिया जाता है डेक्सामेथासोन को, ठीक है। तो याद रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तो आज क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है और आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन, आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति ने पशुपालन अवसंरचना, ठीक है, पशुपालन अवसंरचना विकास की कोष की स्थापना के लिए कितने करोड़ रुपए दिए हैं? ठीक है, तो इसको बताना है कि जो है पशुपालन अवसंरचना के विकास के कोष के लिए कितने कितने अमाउंट दिया गया है, कितना पैसा दिया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा guys option B, sorry option C पंद्रह सौ करोड़, सॉरी पंद्रह हज़ार करोड़। ठीक है, तो याद रखेंगे गाइस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कौन सा, ऑप्शन सी पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए दिए गए हैं किसके लिए, पशुपालन अवसंरचना विकास कोष की स्थापना के लिए। ठीक है, और होगा क्या कि पशुपालन अवसंरचना विकास कोष की स्थापना अगर होगी तो इसमें जानवरों की जो हाइब्रिड होती है, जानवरों को जो नई नई प्रजातियों को ईजाद करने में और उनको बढ़ावा देने में काफ़ी मदद मिलेगी। ठीक है, और इससे क्या होगा, आत्मनिर्भर भारत अभियान प्रोत्साहन पैकेज का एक हिस्सा भी है। ठीक है, याद रखेंगे क्या है, आत्मनिर्भर भारत प्रोत्साहन का एक हिस्सा है पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए जो दिए गए हैं पशुपालन अवसंरचना विकास कोष की स्थापना के लिए। तो गाइज़ ये थी आज की करंट अफेयर।